Hello students, Margdarshan for Commerce में आपका स्वागत है। आज हम लोग शेयर्स में different types of kinds of share capital देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन को स्टार्ट करें, क्वेश्चन बनाना सीखे, उससे पहले आपको अलग अलग जो कैपिटल है सो आपको पता होना चाहिए, वरना क्वेश्चन बनाने में मिस्टेक होगा। खासकर जब फोर फीचर का क्वेश्चन सॉल्व कीजिए ना, तब तो और भयानक मिस्टेक होने लगेगा अगर आपको ये सब टर्म पता नहीं होगा तब, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग आज कौन कौन टाइप का कैपिटल देखेंगे। एक हम लोग देखेंगे Authorised capital, आपका issued capital क्या होता है, subscribed Capital क्या होता है, आपका called up capital क्या होता है और आपका paid up capital क्या होता है। इन सब के बारे में हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए हम लोग सबसे पहले देखते हैं Authorised capital, ठीक है। Authorised capital को हम लोग Nominal capital और आपका रजिस्टर्ड कैपिटल भी इसी को बोलते हैं। अभी होता क्या Authorised capital? Authorised capital मान के मान लीजिए ये आपका ये आपका ए लिमिटेड कंपनी है, ठीक है। अब इस ए लिमिटेड कंपनी अपना पूरा लाइफ टाइम में, पूरा अपना लाइफ टाइम में कितना शेयर इशू कर सकती है, कितना अमाउंट का शेयर इशू कर, कर सकती है, जो उसके पास जो पावर है उसी को बोलते हैं Authorised capital, ठीक है। और ये क्या लिखा हुआ है याद कीजिए, जब आपको मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन पढ़ा रहे थे, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में जब सात क्लॉज बताए थे, उसमें एक क्लॉज था आपका कैपिटल, ठीक है। तो ये आपका वहाँ पर लिखा हुआ रहता है। अब अगर कोई बच्चा पूछेगा, जैसे इसी में मान लीजिए ए लिमिटेड का Authorised capital है पचास लाख रुपया, ठीक, यानी कि ये अपना पूरा ज़िंदगी में, पूरा अपना जब तक ये कंपनी चलेगी उसमें कितना कैपिटल ये इशू कर सकती है, केवल पचास लाख तक का। अब कोई बच्चा ये पूछता है तो क्या ये कभी नहीं बढ़ सकता? देखिए बढ़ सकता है, ये बढ़ सकता है, लेकिन उसके लिए आपको पर्टिकुलर एक रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा अपना एनुअल जनरल मीटिंग में, ठीक है। एक मीटिंग बुला करके शेयर होल्डर के साथ आपको अपना रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। जब वो पास हो जाएगा तब जाके आपका Authorised capital बढ़ सकता है, ठीक है। तो उन सबको रहने दीजिए, अपना काम कर चीज़ है कि Authorised capital का मतलब क्या होता है। Authorised capital का मतलब होता है कि कोई भी कंपनी अपना पूरा लाइफ टाइम में कितना का कैपिटल इशू कर सकती है, उसी को हम लोग बोलते हैं Authorised capital, ठीक है। अब देखते हैं कि issued capital क्या होता है। issued capital आपका Authorised capital का ही पार्ट होता है, यानी कि मान के चलिए जैसे कि आपका टोटल Authorised capital कितना है, टोटल आपका Authorised capital था पचास लाख, ठीक। अब इस पचास लाख में हमको एट ए टाइम सारा इशू नहीं करना है, ठीक है। मेरे पास इतना का, अभी मेरे पास पावर है कि हम पचास लाख का कैपिटल इशू कर सकते हैं, टोटल में है पूरा लाइफ टाइम का। तो हम चाहते हैं कि अभी हमको जो पैसा का रिक्वायरमेंट था, हमको केवल बीस लाख का ही रिक्वायरमेंट है, ठीक, केवल बीस लाख का ही रिक्वायरमेंट है। इसलिए हम मार्केट में मार्केट में शेयर कितना का इशू करेंगे, केवल बीस लाख का ही करेंगे। तो ये तो हम लोग का टोटल रहेगा, तो ये हम लोग का Authorised capital, और ये जितना इशू किए मार्केट में इसी को हम लोग बोलते हैं आपका issued capital. यानी कि हम लोग Authorised capital में पचास लाख में हम लोग बीस लाख जो इशू करने जा रहे हैं, इस बीस लाख को बोलते हैं हम लोग क्या, इसको बोलते हैं issued capital, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं कि subscribed capital क्या होता है। जैसे कि आपका एग्जाम मान लीजिए ये ए लिमिटेड है, ठीक है ना, ए लिमिटेड, ए लिमिटेड जो है अपना शेयर मार्केट में इशू की पब्लिक के लिए, ए लिमिटेड शेयर इशू की मार्केट में पब्लिक के लिए, मान लीजिए कि ये आपका बारह हज़ार शेयर, हर एक शेयर का दाम कितना कितना है, दस रुपया है, ठीक। बारह हज़ार शेयर इशू की और हर शेयर का प्राइस कितना है, दस रुपया। तो इस हिसाब से टोटल टोटल वैल्यू कितना हो गया, एक लाख बीस हज़ार। तो ये है हम लोग का टोटल शेयर बारह हज़ार शेयर, यानी कि टोटल वैल्यू कितना है इसका, जिसका टोटल वैल्यू है एक लाख बीस हज़ार, जो ए लिमिटेड पब्लिक में इशू की। लेकिन अब हुआ क्या, देखिए हुआ ये कि जो पब्लिक लोग है, ये पब्लिक लोग है, इसमें से केवल इस बारह हज़ार में केवल दस हज़ार शेयर ही बिक पाया, केवल दस हज़ार शेयर ही बिका और दो हज़ार शेयर हम लोग का नहीं बिक पाया, केवल दस हज़ार शेयर ही हम लोग बेच पाए। यानी कि कितना का शेयर, यानी कि देखा जाए तो दस हज़ार का शेयर हम लोग बेचे दस रुपये के हिसाब से, तो टोटल कितना हो गया, तब हम लोग का टोटल हो गया एक लाख। और कितना शेयर नहीं बेच पाए, दो हज़ार शेयर नहीं बेच पाए दस रुपये के हिसाब से, कितना हो गया बीस हज़ार। तो इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में ये जो है, ये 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 जो एक लाख आया, इसी एक लाख को हम लोग बोलते हैं subscribed capital. और हम लोग का इसमें issued capital कितना है, इशूड हम लोग यानी कि टोटल इशू किए हैं सो, यानी कि एक लाख बीस हज़ार में, यानी कि ये बारह हज़ार शेयर में दस से इंटू करेंगे, बारह हज़ार शेयर इशू किए कितना के हिसाब से, दस रुपये के हिसाब से, तो टोटल कितना हो गया, एक लाख बीस हज़ार हो गया। तो इस शेयर को, ये वाला शेयर हम लोग का हो गया, ये हम लोग का हो गया issued issued share capital एक लाख बीस हज़ार। और जितना पब्लिक हम लोग से खरीदा, यानी कितना पब्लिक खरीदा, पब्लिक केवल दस हज़ार शेयर ही खरीदा, तो ये दस हज़ार दस रुपये के हिसाब से कितना हो गया एक लाख, तो ये हम लोग का कहलाएगा subscribed capital, ठीक। तो subscribed capital क्या होता है, subscribed capital आपका issued capital का ही पार्ट होता है। हम लोग जितना इशू करते हैं, जितना इशू किए, बारह हज़ार शेयर्स किए, उसमें से पब्लिक खरीदता कितना है, जितना पब्लिक सब्सक्राइब कर लेता है, जितना उसको खरीद लेता है, उसी शेयर्स को हम लोग बोलते हैं subscribed capital. अब क्योंकि यहाँ दस हज़ार शेयर ही बिका और हर शेयर का दाम दस रुपये था, तो उसको दस से गुना कर दिए तो कितना आ गया एक लाख। लेकिन इशूड हम लोग कितना किए थे, इशूड हम लोग किए थे बारह हज़ार शेयर दस रुपये के हिसाब से एक लाख बीस हज़ार। तो यह है हम लोग का subscribed capital. अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब subscribed capital को भी हम लोग दो हेड में रखते हैं, ठीक है। कौन कौन दो हेड, एक subscribe and fully paid up और दूसरा subscribe but not fully paid up. अभी दोनों डिफरेंस क्या है कि जैसे कि ये आपका पब्लिक जो है दस हज़ार शेयर को सब्सक्राइब किया था, ठीक है। अब इस दस हज़ार में अगर सारा पब्लिक ए टू जेड जितना पब्लिक है सब का सब अगर दस में से दस रुपये का शेयर सबको सबको पे कर दे तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, तब हम लोग इसको बोलते हैं subscribe and fully paid up share, ठीक है। तो जितना शेयर इशू करे दस रुपये के हिसाब से हम लोग इशू किए थे और सारा का सारा पब्लिक हम लोग को पैसा पे कर दिया है, यानी कि हम लोग को पूरा एक लाख रुपया आ गया, ठीक। देखिए शेयर हम लोग भले इशू किए थे बारह हज़ार, लेकिन पब्लिक खरीदा कितना? दस हज़ार। अब इस दस हज़ार में भी सारा पब्लिक जो है पैसा हम लोग को दे दिया, तब तो भाई ये हम लोग कहाँ शो करेगा? Subscribe and fully paid up में। लेकिन मान लीजिए कभी कभी ऐसा भी होता है कि जो दस हज़ार शेयर खरीदा है, ऐसा देखिए एक बार जान लीजिए, ये जो दस रुपया है, ये दस रुपया है जो शेयर का प्राइस है, ये हम लोग एक बार में पैसा को नहीं मंगाते हैं, हम लोग पैसा को ना टुकड़ों में मंगाते हैं, मंगाते हैं। दो रुपया करके, कभी दो रुपये मंगाएंगे, कभी चार रुपये मंगाएंगे, इस तरह करके मंगाते हैं। तो इसी पैसा को मान लीजिए अगर हम लोग तीन भाग में मंगाएं, एक बार दो रुपये में, एक बार तीन रुपये में और एक बार पाँच रुपये में, तो दस रुपये हो गया। अब इस दस में से जब स्टार्टिंग में दो रुपये मंगाए तो स्टार्टिंग में तो सबको दो रुपये दे दिया था, लेकिन बाकी आठ मतलब बाकी आठ रुपये हम लोग को नहीं मिला है। तो जो नहीं मिला ना तो उसी को बोलते हैं सब्सक्राइब तो हुआ, शेयर बिका तो, लेकिन वो अभी तक उसका पूरा पैसा हम लोग को नहीं मिला है, ठीक। तो ये आपका दो केस में बनता है। एक हो सकता है कि कंपनी जो है, कंपनी ही आपका पैसा को पूरा ना मंगाए, वो दस रुपया ना मंगा करके केवल आठ रुपया मंगाए, ठीक, यानी कि दस रुपये नहीं, मान के चलिए पाँच रुपये ही मंगाए, वो दस रुपये नहीं मंगाए, पाँच रुपये मंगाए, मतलब ये पैसा मंगाया, ये पैसा मंगाया और ये वाला नहीं मंगाया कंपनी। तो subscribe but not fully paid up में कितना दिखेगा, ये पाँच, यानी कि दस हज़ार जो शेयर है इसको हम लोग कितना से इंटू करेंगे, केवल पाँच से, तो कितना हो जाएगा पचास हज़ार। तो केवल कंपनी के पास कितना है, पचास हज़ार। ये एक केस में तो जब कंपनी खुद ना मंगाए। अब कभी-कभी क्या होता है कि मान लीजिए आप जिस आपका जो शेयर होल्डर लोग है, ठीक, आपका जिस जितना दस हज़ार शेयर जो बिका है, अलग-अलग शेयर होल्डर जो शेयर खरीदा है, इस दस हज़ार में, इस दस हज़ार में क्या हुआ ना, इस दस हज़ार में मान लीजिए कि इस दस हज़ार का शेयर्स में आपका, आपका मान के चलिए कि नौ हज़ार जो शेयर है, इसमें से जो पब्लिक लोग था इसमें से तो दस रुपया पूरा दे दिया, ठीक, तो कितना हो गया, नब्बे हज़ार हो गया। लेकिन एक हज़ार शेयर ऐसा है जो आपका केवल पाँच रुपया ही दिया और पाँच रुपया नहीं दिया, तो कितना हो गया ये, ये हम लोग का हो गया पचास हज़ार। तो हम लोग को कितना पैसा नहीं मिला, हम लोग को पचास हज़ार नहीं मिला, ठीक है। इस एक हज़ार शेयर में ऐसा था कि जिसमें केवल पाँच रुपये ही मिल पाया, हम मंगाए पूरा पैसा है तो नौ हज़ार शेयर में पूरा दस रुपये करके मिल गया, लेकिन एक हज़ार शेयर में पाँच रुपया करके नहीं मिला, यानी कि हम लोग को पचास हज़ार शेयर्स नहीं मिला है। तो ये भी आपका कहाँ जाएगा, ये दूसरा केस, ये दूसरा भी केस भी आपका जाएगा subscribe but not fully paid up. भाई शेयर तो बिका था लेकिन पब्लिक लोग पूरा पैसा नहीं दिया। दो केस होता है, एक या तो कंपनी खुद ना मंगाए या दूसरा पब्लिक दे नहीं, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब देखते हैं कि called up capital क्या होता है, ठीक है। Called up capital बोलने के पहले इस एग्जाम्पल में समझ आइएगा। मान लीजिए कि कंपनी को दस हज़ार शेयर इशू करना है, ठीक, हर एक शेयर का दाम कितना है, दस रुपया, ठीक, तो इस हिसाब से टोटल कितना हो जाएगा, इस हिसाब से हम लोग को एक लाख रुपया मिलना चाहिए, ठीक है ना। अब आपको हम पहले भी बोले थे कि कंपनी जो है इस दस रुपये को एक ही बार में नहीं मंगाती है, वो उसको टुकड़ों में मंगाती है। तो मान लीजिए जो टुकड़ा है उस टुकड़ा सबका अपना नाम है, और क्या है, पहला जो है उसको बोलते हैं, मान लीजिए इसमें बोलते हैं एप्लीकेशन मनी, तो एप्लीकेशन मनी कितना मंगाता है वो दो रुपया, अलॉटमेंट में तीन रुपया और फर्स्ट कॉल में पाँच रुपया, या फर्स्ट कॉल सेकंड कॉल जैसा आपका इशू कीजिएगा उस हिसाब से।
तो कंपनी जो है दस हज़ार शेयर इशू की दस रुपये के हिसाब से, जिसमें उसको एक लाख रुपये चाहिए था, और किस कैसे वो कंपनी पैसा मंगाएगी? कंपनी को ना पैसा साल भर का टाइमिंग रहता है, उसको साल भर में यानी कि बारह महीना में ये सारा पैसा मंगा लेना रहता है, ठीक है। तो एप्लीकेशन में एप्लीकेशन में कितना पैसा वो मांग रही है? दो रुपया, और अलॉटमेंट में कितना मांग रही है? तीन रुपया, और आपको फर्स्ट कॉल में पाँच रुपया। अब called up capital बोलने का मतलब ये होता है कि जो कंपनी है आपका, ये जो कंपनी है, ये कंपनी यानी कि चलिए ए, ए लिमिटेड का बात कीजिएगा तो ए लिमिटेड इसमें पैसा मंगाती कितना है, ठीक है। इशू दस हज़ार की, दस रुपये करके, लेकिन कंपनी क्या की, ये केवल यहीं तक मंगाई, यहाँ तक मंगा के वो आगे नहीं मंगाने गई, यानी कि वो अपना दस हज़ार, उसको पैसा कितना मिला यानी कंपनी को देखने जाइएगा तो यानी कि दस हज़ार और इतना ये पाँच रुपये करके मंगाया, तो कंपनी दो रुपये और तीन रुपये इस तरह करके मंगाई, यानी टोटल पाँच रुपये मंगाई। इस हिसाब से कंपनी को पैसा कितना मिला? कंपनी को पैसा मिला मात्र पचास हज़ार। और कितना पैसा नहीं मिला? पैसा नहीं मिला भाई पचास हज़ार, ठीक। तो उसमें called up capital कितना हुआ? Called up capital बोलने का मतलब होता है कंपनी पैसा कितना मंगा रही है। तो कंपनी एक बार दो रुपये करके मंगाई, एक बार तीन रुपये करके मंगाई, तो टोटल तो टोटल पैसा आखिर कंपनी मंगाई कितना, टोटल called up capital कितना हुआ? तो जितना मंगाई यानी कि जितना इशू हुआ था दस हज़ार, पूरा से दस इशू किए थे, उसमें केवल पाँच रुपये मंगाई है। तो ये ये वाला पोर्शन को हम लोग क्या बोलते हैं? ये वाला पोर्शन को हम लोग बोलते हैं called up capital, ठीक। एक कुछ जरूरी नहीं कि हमेशा ये इक्वल ही आए, ये अभी इक्वल आ गया। मान लीजिए यहीं पर अगर ये चार रुपये होता तो ये ये दस रुपये के हिसाब से तो फिर कितना होता, ये आपका चार रुपये होता, क्या दो चार दो छः रुपये हो जाता ना, तो यहाँ पर कितना होता चार दो छः, इसको छः छः से गुना करते तो ये पचास हज़ार ना होगा तो कितना होता साठ हज़ार होता, और कितना पैसा फिर नहीं मंगाती वो चालीस हज़ार नहीं मंगाती, ठीक। तो आपका called up capital बोलने का मतलब होता है कि कंपनी कितना पैसा मंगाती है, ठीक। तो जितना पैसा वो मंगाती है तो टोटल शेयर को जितना वो मंगाई, यानी यहाँ पर ये नया वाले एग्जाम्पल में छः रुपये का मंगाई तो छः रुपये से इसको इंटू कर देंगे तो कितना हो जाएगा साठ हज़ार। तो साठ हज़ार हम लोग का हो गया called up capital, ठीक। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब ये मंगाई, ये तो हो गया हम लोग का called up capital. यहाँ पर थोड़ा और बार एक, एक बार जान लीजिए, ये जो कंपनी नहीं मंगाई तो ये क्या कहलाएगा हम लोग का, ये हम लोग का कहलाएगा अनकॉल्ड अप कैपिटल। आप बोल सकते हैं इस तरह का लैंग्वेज इसको आप दे सकते हैं, दे सकते हैं कि नहीं लैंग्वेज में नाम, लेकिन पता है इसको हम लोग कंपनी का अकाउंट्स में, कंपनी अकाउंट्स में इसका प्रॉपर नाम क्या है, इसको हम लोग बोलते हैं रिजर्व कैपिटल, रिजर्व कैपिटल। अब आप ज़िंदगी भर अगर अकाउंट्स पढ़े हैं तो हमेशा देखे होंगे एक टर्म आता है आपका कैपिटल रिजर्व, ठीक, कैपिटल रिजर्व याद रखिए, कैपिटल रिजर्व अलग है और आपका रिजर्व कैपिटल अलग है। कैपिटल रिजर्व क्या होता है वो आप हमेशा पहले से पढ़ें, इसका डिफरेंस हम कभी बाद में बता देंगे, दोनों में डिफरेंस क्या होता है। अभी बस इतना जानिए कि कैपिटल रिजर्व अलग चीज़ होता है और आपका रिजर्व कैपिटल अलग चीज़ होता है। रिजर्व कैपिटल क्या होता है, ये, ये इसी पोर्शन को हम लोग बोलते हैं, ये जितना कंपनी पैसा नहीं मंगाई, तो इस केस में इस केस में कितना नहीं मंगाई, वो चालीस हज़ार नहीं मंगाई, तो ये हम लोग का है रिजर्व कैपिटल, ठीक। इसको हम लोग बोलते हैं रिजर्व कैपिटल, और कैपिटल रिजर्व अलग चीज़ होता है, ठीक है ना। तो इस बात को जरा ध्यान में रखिएगा, कभी भी कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि देखो नाम बिल्कुल से एक ही जैसा है, बस उल्टा किया हुआ है, ये कैपिटल रिजर्व और ये आपका रिजर्व कैपिटल। तो ध्यान में रखिएगा, कैपिटल रिजर्व दूसरा कुछ होता है जो कैपिटल प्रॉफिट से बनता है, और रिजर्व कैपिटल तो आपको बता दिए जो पैसा कंपनी नहीं मंगाई है उसको बोलते हैं आपका रिजर्व कैपिटल। और ये पैसा अगर रिजर्व कैपिटल में चला गया तो यह पैसा पता वापस कब आता है, ये जब एक ही तभी वापस आएगा जब कंपनी आपका वाइंडिंग अप में जाएगी तब, यानी कि जब कंपनी बंद होने वाली होगी ना तभी ये पैसा आपको मिलेगा रिजर्व कैपिटल। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये लास्ट कि पेड अप कैपिटल क्या होता है। पेड अप कैपिटल के लिए समझ लीजिए, ये मान लीजिए दस हज़ार कंपनी शेयर इशू की दस रुपये के हिसाब से, तो उसको टोटल पैसा मिलना कितना चाहिए था, इसको टोटल पैसा मिलना चाहिए एक लाख रुपया, ठीक। अब होता क्या है कि कंपनी जो है पूरा पैसा मंगाई, पूरा कैपिटल, पूरा पैसा कॉल्ड की, मतलब कॉल्ड अप कैपिटल बोलने का मतलब क्या हो गया, कंपनी जो है पूरा का पूरा पैसा कॉल्ड किया, यानी कि दस रुपया को, जैसे कि ये दो रुपया अलॉट, दो रुपया एप्लीकेशन में आपका चार रुपया, चार रुपया आपका अलॉटमेंट में, और फिर चार रुपया आपका फर्स्ट कॉल में, तो चार चार आठ और दो दस, दस रुपया हो गया ना, तो सारा पैसा मंगाई। लेकिन क्या होता है कि इसमें कुछ पैसा कंपनी को नहीं मिलता है। तो मान लीजिए दस हज़ार में, दस हज़ार में नौ हज़ार शेयर ऐसा है जिसमें पूरा पैसा मिला, तो कितना हो गया, नौ हज़ार, नब्बे हज़ार हो गया टोटल। और एक हज़ार शेयर ऐसा था जिसमें केवल आपको कितना मिला, छः हज़ार, छः रुपये करके मिला, चार दो छः, और बाकी चार रुपये नहीं मिला, तो कितना हो गया टोटल, <clears throat> ये हो गया हम लोग का साठ हज़ार, ठीक। तो टोटल पैसा मिला कितना, टोटल पैसा हम लोग को मिला छियानवे हज़ार, छियानवे नहीं सॉरी ये छः हज़ार होगा, ये नब्बे हज़ार और ये छः हज़ार, हाँ तो अब अब छियानवे हज़ार ठीक है। तो पेड अप कैपिटल बोलने का मतलब ये होता है कि कंपनी तो पूरा पैसा मंगाई और कंपनी के पास पूरा पैसा आना कितना चाहिए था, पूरा आना चाहिए था आपका एक लाख रुपया, लेकिन कुछ शेयर होल्डर जो एक हज़ार शेयर होल्डर में से ऐसा है जो केवल छः रुपया ही दिया और चार रुपया नहीं दिया, तो ये जो है इसी को हम लोग बोलते हैं हम लोग का क्या, ये हम लोग का है पेड अप कैपिटल, यानी कि इतना पैसा ही हम लोग को मिला है। तो ये छियानवे हज़ार क्या कहलाएगा, ये छियानवे हज़ार हम लोग कहलाएगा पेड अप कैपिटल। और ये जो छः हज़ार जो हम लोग को नहीं मिला है, जो हम लोग मंगाए लेकिन नहीं मिला है, इसको हम लोग लैंग्वेज में बोलते हैं कॉल इन एरियर। इसको भी आप डिटेल में पढ़िएगा, अभी बस इतना ही जानिए कि हम लोग तो पूरा पैसा मंगाई, कंपनी ए लिमिटेड पूरा का पूरा दस हज़ार शेयर इशू की थी, दस रुपये का दस रुपये करके, दो रुपये चार रुपये छः चार रुपये करके मंगाना था, वो पूरा पैसा मंगाई, लेकिन उसमें से एक हज़ार शेयर ऐसा था जो केवल पहला वाला दिया, दूसरा वाला दिया, लेकिन ये वाला नहीं दिया, ये चार रुपये नहीं दिया, तो दस हज़ार छः इंटू करके दस इंटू के तो हम लोग कंपनी को पैसा कितना मिला, ये नब्बे हज़ार और ये हज़ार इंटू छः, छः हज़ार छियानवे हज़ार टोटल मिला। और तो और कि छियानवे हज़ार टोटल मिला, और ये सॉरी ये कॉल इन एरियर छः हज़ार नहीं, ये चार हज़ार होगा ना, चार हज़ार नहीं मिला है, छियानवे हज़ार तो मिल गया है। तो चार हज़ार जो नहीं मिला है इसको हम लोग बोलते हैं कॉल, कॉल इन एरियर। और paid up capital कितना बोलते हैं, जितना पैसा हम लोग टोटल मंगाए लेकिन हमको मिला कितना, हम लोग को मिला कितना, हम लोग को मिला मात्र छियानवे हज़ार। तो paid up capital आसान भाषा में कितना पैसा हम लोग को मिला इशू करने पे, उसी को हम लोग बोलते हैं paid up capital. तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मोटिवेट करने और हौसला बढ़ाने के लिए कृपया करके वीडियो को लाइक और चैनल को इस तरह सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल भी इस तरह से आप लोग दबा दें ताकि आपको आने वाला अपडेट्स मिलता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।